हेलो गाइस, स्वागत है आपका न्यू Neha boutique पर। तो गाइस, आज हम पैंट की मोहरी पर एक सिंपल सा और सुंदर सा डिज़ाइन बनाएँगे। एकदम सिंपल और आसान डिज़ाइन है और दिखने में पहनने के बाद बहुत ही सुंदर लगने वाला डिज़ाइन है। तो उसको बनाने के लिए सबसे पहले हम ऊपर से पूरी पैंट को तैयार कर लेंगे। नीचे से खाली बस मोहरी फोल्ड करना और अंदर वाली सिलाई हमने छोड़ी हुई है और इस पर पहले हम अच्छे से प्रेस कर लेंगे। डिज़ाइन बनाने से पहले कपड़े को सीधा करना ज़रूरी है। तो ये देखिए यहाँ से कट के निशान लगे हैं जहाँ से हमने पैंट की मोरी को फोल्ड करना है। तो अब हमें बनाना है डिज़ाइन। तो जहाँ हमने निशान लगाए हैं उससे हम आधा इंच नीचे की साइड निशान लगा लेंगे या पौना एक इंच पे भी नीचे की साइड लगा सकते हैं। तो लेस लगाएँगे तो इसमें हमारा कपड़ा इस तरह से जाएगा, तो यहाँ पर हमारा कपड़ा आधा पौना इंच एक्स्ट्रा लगेगा। तो हम नीचे की साइड निशान को बढ़ा लेंगे और यहाँ सीधा निशान लगा देंगे। तो ये निशान हमने सीधा कर लिया। अब इस निशान से ऊपर की साइड हम तीन इंच पे निशान लगा लेंगे। तो तीन इंच पे एक निशान लगा लिया और इससे एक निशान ऊपर और तीन इंच पे लगा लेंगे और सीधा निशान खींच लेंगे। सीधा निशान इसलिए खींच लेंगे ताकि हम लेस लगाएँगे तो उसमें हमें आसानी रहेगी। यहाँ पर हमारी लेस एकदम सीधी प्रोफेशनल तरीके से लगेगी, वरना तो बिना निशान लगाए अगर हम लगाएँगे तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे लेस में हो सकता है। तो इसलिए हम निशान लगा करके काम करेंगे तो हमारा काम भी अच्छा होगा और फिनिशिंग के साथ होगा। तो इस प्रकार से हम दोनों जो पैंट की मोरी है उस पर तीन तीन इंच का निशान बना लेंगे। दो निशान हमने यहाँ पे लगा लिए हैं। ये निशान मैंने थोड़े हल्के कलर से इसलिए लगाए हैं ताकि ये दिखे ना। तो डिज़ाइन बनाने के लिए ये हमने लेस ली है और वाइट कलर का हमने ये धागा लिया है, तो इन दोनों का हम इसमें यूज़ करेंगे। अब जहाँ हमने निशान लगाया था उस निशान के ऊपर लेस को हम इस तरह से रखेंगे और लेस के और लेस के ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो लेस पे सिलाई लगाते समय हम इस बात का ज़रूर से ध्यान रखेंगे, लेस का हमें हाफ हिस्सा सिलाई में दबाना है। जब हम इसको पलटेंगे तो हमने इसका आधा हिस्सा लेस का नज़र आना चाहिए, इस हिसाब से हम लेस पे सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से देखिए हमने ये लेस लगा ली। अब चाहें तो आप इसको ऐसे भी रख सकते हैं, वैसे भी अच्छी लगेगी। तो मैंने इसको इस तरह से फोल्ड करके आधी लेस को बाहर की साइड दिखाना है और आधी साइड हमारे नीचे की साइड जब हम फोल्ड करेंगे तो इस तरह से ये ऊपर की साइड आ जाएगी। तो हम यहाँ पर लगा लेंगे कच्ची सिलाई। ये कच्ची सिलाई हम तुरपाई करके बाद में इसको निकाल देंगे यहाँ से। जब डिज़ाइन हम पैंट में बनाते हैं तो इस तरह से सिलाई बीच में नज़र आती है तो वो अच्छी नहीं लगती। अब जो ऊपर तीन इंच पे हमने निशान लगाया था उस निशान के ऊपर एक लेस और लगा लेंगे।
अब इस लेस पे भी हम इस तरह से सिलाई लगाएँगे, इसकी एक साइड पर सिलाई लगाएँगे। और एक साइड पर सिलाई लगाने के बाद इस तरह से नीचे की साइड पलटेंगे तो ये ऊपर की साइड सिलाई नज़र आएगी हमारी, जो सिलाई हमने लगाई है अभी लेस के ऊपर। तो इसी सिलाई के ऊपर एक सिलाई और लगा लेंगे। और ये सिलाई लगने के बाद इस तरह से हम खोलेंगे तो ये देखिए आधी लेस हमारी सिलाई में दब चुकी है और आधी लेस निकल करके इस तरह से आएगी। तो ये लेस लगी हुई बड़ी सुंदर लगेगी और इसके ऊपर एक टॉप स्टिच और लगा देंगे ताकि जब पहनेंगे या प्रेस करेंगे तो ये लेस हमारी यहीं फिक्स रहेगी। तो इसी तरह से एक निशान और जो हमने ऊपर की साइड लगाया है, इसके ऊपर भी हम इसी तरह से सेम लेस लगा लेंगे। लेस हमने लगा करके कंप्लीट कर ली है। अब आई धागे की बारी तो धागा दो तो हमने स्टल में डाल लिया है और तीसरा जो यूज़ करेंगे वो करेंगे ये रील वाला। तो तीन लेयर हम यहाँ पर धागे की लगाएँगे। जैसे हम सिंपल धागा मशीन में डालते हैं उसी प्रकार से डाल लेंगे, पर यहाँ पर तीन लेयर हम धागे की रखेंगे। सिटल दो में हमने भर लिया है और एक हमने जो रील वाला धागा है वो इसमें ऐड कर लिया है। तो इस प्रकार से सिंपल धागा जैसे डालते हैं हम उसी प्रकार से डाल लेंगे। थोड़े धागे को यहाँ पर लूज कर लेंगे। तो नीचे से धागा निकाल करके पहले हम एक बार कपड़े पर चला करके इसको चेक कर लेते हैं कि फिनिशिंग से चलेगा या नहीं चलेगा। तो हम यहाँ पर फिनिशिंग के लिए इसको थोड़ा लूज़ कर लेंगे और यहाँ हम चाल थोड़ा बड़ा रखेंगे ना, वो ज़्यादा अच्छी लगेगी। पतली चाल में इतनी फिनिशिंग नहीं आएगी तो चाल हम थोड़ा इसमें मोटा रखेंगे। अब बिल्कुल इसके बीच में हम बराबर से निशान लगा लेंगे और बीच में ये धागे वाली सिलाई लगा देंगे। पीछे से ये चुन्नट आई हुई है तो हल्का सा हम कपड़े को खींच कर लगाएँगे तो ज़्यादा फिनिशिंग आएगी। ये देखिए पीछे से थोड़ी सी चुन्नट आई थी और आगे से मैंने जब थोड़ा सा कपड़ा खींच कर सिलाई लगाई है तो फिनिशिंग से आया है। तो आप इसी तर, प्रकार से कर सकते हैं। और ये डिज़ाइन बिल्कुल सिंपल और आसान है, पहनने के बाद बहुत ही अच्छा ये डिज़ाइन लगने वाला है। तो आप इसको बड़े ही आसान तरीके से अपने पैंट के ऊपर बना सकते हैं। और सेम इसी प्रकार से दूसरी मोहरी पर भी बना लेंगे और बनाने के बाद ये देखिए फाइनल लुक।
पैंट को हमने कंप्लीट कर लिया है और ये ऊपर से इस तरह से हमने हाफ इलास्टिक के साथ इसको तैयार किया है, साइड पॉकेट के साथ। और ये इसकी मोहरी का डिज़ाइन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नए डिज़ाइन के साथ।